और इसी बीच असम के सीएम Himanta Biswa Sarma हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सर, बहुत स्वागत आपका ZeeNews पर। पहला सवाल मेरा ये कि बांग्लादेशी घुसपैठियों को लेकर के सरकार का एक्शन क्या है, टारगेट क्या है?
आ, थोड़ा रिपीट कर दीजिए आप।
सर, सवाल मेरा यह है कि बांग्लादेशी घुसपैठियों को लेकर के असम सरकार का फिलहाल प्लान ऑफ एक्शन क्या है?
देखिए, पहले मैं आपको बता बताना चाहूँगा कि जब से बांग्लादेश में अनरेस्ट हुआ है तब से थोड़ा सा घुसपैठी आने का जो सिलसिला है थोड़ा बढ़े है। बीएसएफ और असम सरकार पिछले डेढ़ महीना में काफ़ी बांग्लादेशियों को हमने इंटरसेप्ट भी किया हूँ और पुशबैक भी किया हूँ। और असम में जो घुसपैठियों का समस्या है उसका साथ निपटने के लिए हमने फिलहाल बांग्लादेशियों को डिटेक्शन और डिपोर्टेशन बढ़ा दिया हूँ। आ, अपना जो लैंड लॉज है उनको हमने काफ़ी स्ट्रिक्ट करने का काम कर रहा हूँ। और अभी और एक बड़ा निर्णय हुआ कि असम में एनआरसी का नाम या एनआरसी में जो लोग अप्लाई किया है उन्हीं को ही अभी से आधार कार्ड मिलेगा, बाकी लोगों को आधार कार्ड नहीं मिलेगा।
जी, ये हम लोगों ने देखा सर कि आपने कहा कि भाई जो आधार कार्ड है वो वास्तविक जनसंख्या से ज्यादा बनाए गए थे।
हाँ, सो
सर, एक सवाल मेरा है, वो है मियां मुसलमान को लेकर के।
हाँ, जो
ये मियां मुसलमान कौन है और इस शब्द का प्रचलन कहां से हुआ?
हाँ, हाँ, हमारे जो असम का मुसलमान समुदाय है जो बांग्लादेश से आते हैं वो लोग अपने आप को मियाँ मुसलमान बोलते हैं और जब आप मियाँ मुसलमान उनको बोलते हैं वो लोग काफ़ी सम्मानित महसूस करता है।
बट परसेप्शन तो ये दिया जा रहा है कि मियां मुसलमान बोल करके उनको टारगेट किया जाता है।
और हमारे विधानसभा में भी नहीं नहीं नहीं, असम में विधानसभा में सारे हमारे मुसलमान विधायक ने निर्णय लिया कि हमें मियाँ मुसलमान आप बोलिए, हमारा कोई आपत्ति नहीं है। ये विधानसभा का प्रोसीडिंग का हिस्सा है।
जी, जिस डेमोग्राफी चेंज की बात Himanta Biswa Sarma, जी जी अपनी बात आप पूरी सर।
हाँ, और जो मैं टारगेट करता हूं, मैं मैं हाँ, जो मैं टारगेट करता हूं मैं घुसपैठियों को टारगेट करता हूं।
हम्म, ये बाइफर्केशन सरकार सर कैसे कर रही है? इसके लिए कुछ कागजी कार्रवाई की जा रही है, इंटेलिजेंस के इनपुट के आधार पर कार्रवाई की जा रही है?
हाँ हाँ, ये हम नहीं, हम तो उनको जब भी हमारे लोग बीएसएफ बॉर्डर पुलिस उनका पास जाते हैं, हम उनका कागज देखता हूँ, जो प्रचलित कानून है, जो हमारे संसद में बनाए हुए फॉरेनर्स डिटेक्शन का कानून है, वो कानून का आधार में ही हम लोग काम करता हूँ। कोई कानून का बाहर जाके हम कुछ भी नहीं करता हूँ और उसका एकदम एसओपी बनाए हुआ है।
जी, Himanta Biswa Sarma की टारगेट टाइमलाइन क्या है? जिस डेमोग्राफिक बदलाव की वो बात करते हैं, जो कह रहे हैं कि भाई डेमोग्राफिक बदलाव हो रहा है, उसको सही करना और घुसपैठियों को बाहर करना, क्या खुद के लिए कोई डेडलाइन सेट की है आपने?
वो देखिए, नहीं, वो, वो तो मैं डेडलाइन कर ही नहीं सकता हूँ, शायद मुझको और चार पांच जन्म लेना पड़ेगा। इसलिए असम में समस्या इतना गहरा हो गया है। हम लोग अभी हिंदू पॉपुलेशन 58% तक घटा है और उसको सीधा करने के लिए मेरा पास कोई समाधान भी नहीं है।
जी।
हम तो अभी विक्टिम हो चुका हूँ, तो जो भी मेरे लिए संभव है वो मैं करते रहूंगा, लेकिन ऐसा मेरे जीवन में तो संभव नहीं होगा कि मैं डेमोग्राफी को दोबारा रेस्टोर कर पाऊंगा।
जी।
लेकिन फिर भी हार भी नहीं मानना है, लड़, लड़ते रहना है।
हम्म। ठीक है सर, मैं इस पहलू पर भी आऊंगा, लेकिन आपने कहा कि आप तो खुद विक्टिम हैं, लेकिन एक पैरेलल थियरी ये भी है कि मुस्लिम विरोधी होने के पोस्टर बॉय Himanta Biswa Sarma बनते जाएं।
देखिए, हमारे हिंदू मुसलमान से कोई फर्क नहीं पड़ता है, हम घुसपैठियों का खिलाफ में हूँ और हमारा असम में असमिया मुसलमान लोग भी है, हम उनको कभी टारगेट नहीं करता हूँ। हमारा सीधा सीधी टारगेट उन, उनके लिए है जो बांग्लादेश से अवैध रूप, रूप में असम में आए हैं।
जी।
हमारा कोई हिंदू मुसलमान से हमारा कोई बात नहीं है। हमारा सीधा टारगेट वही है कि भाई आप बांग्लादेश से अवैध रूप से आए हैं तो इसीलिए आप हमारे टारगेट में हैं।
जी। अब मैं कुछ चीजें सर मैं काउंट कराऊंगा आपको जिनके आधार पर यह कहा जा रहा है कि मुसलमान विरोधी होने के पोस्टर बॉय Himanta Biswa Sarma बन गए।
बस।
मदरसों पर कार्रवाई Himanta Biswa Sarma सरकार कर रही है।
नहीं नहीं, वो तो
मुसलमानों के लिए जो शब्द इस्तेमाल किया जाता है, जो मियां मुसलमान, जिसको आपने कहा कि वो इज्जतदार शब्द होता है, लेकिन एक पक्ष जो है वो कहता है कि भाई ये टारगेट किया जा रहा है।
करना तो चाहिए।
जुमे की नमाज का जो ब्रेक होता है उसको बंद भी आपकी सरकार कर रही है।
नहीं, वो, वो लोग, वो लोग, वो लोग अलग, अलग। हम्म, तो मैं अभी आंसर कर दूं के, के।
जी जी जी
मद्रासा बन करके हम समाज में क्या मैसेज दे रहा हूं कि भाई मुसलमान समाज का बेटा डॉक्टर बने, इंजीनियर बने। अभी आप बताइए, मैं मुसलमान का बंधु हूं कि शत्रु हूं? अगर असम का मुसलमान अपने आप को सम्मानित महसूस करता है कि हमें मियाँ मुसलमान बोले, तो हमें बोलना सही है कि नहीं सही है? अगर जुम्मा नमाज असम का हिंदू मुसलमान विधायक बैठ के निर्णय लेते हैं कि हमें जुम्मा नमाज नहीं चाहिए, तो मुझको क्या थोपना चाहिए? ये आप मुसलमान विधायक बोल रहे हैं हमें जुम्मा नमाज नहीं चाहिए, तो मैं हिंदू होके बोलना चाहिए कि आप, आप भाई आप कर लो नमाज। तो हम जो भी कर रहा हूं असम में तो कोई प्रतिक्रिया नहीं है।
लेकिन एलिगेशन तो पैरेलल जी, लेकिन बाहर जो परसेप्शन है सर, वो परसेप्शन यही बन रहा है कि हिंदुत्व के पोस्टर बॉय Himanta Biswa Sarma बनते जा रहे हैं।
हाँ, जो एलिगेशन दे रहा है उनका दुकान भी तो अरे बनने दीजिए ना, उससे तुम देखिए, ये देश में अगर कोई हिंदुत्व का पोस्टर बॉय बनते हैं, उससे गौरव का बाद और क्या हो सकता है? हिंदू जैसा बड़ा धर्म कहाँ है? सनातन ही सबको कुछ करके भारत में पांच हजार साल रखा हुआ है। अगर कोई मुझसे हिंदूवादी बोलते हैं, वो तो मेरा सर्टिफिकेट है और मैं तो उनके लिए शुक्रगुजार हूँ, मैं तो उनको धन्यवाद देता हूँ, अभिनंदन करता हूँ।
मैं दो बातें सर यहां पर कहना चाहूंगा। पहला बात तो ये, जो विपक्ष एलिगेशन लगाता है कि संवैधानिक पद पर बैठ करके किसी धर्म विशेष के पोस्टर बॉय के तौर पर खुद को मान लेना, क्या आप सही देखते हैं? दूसरा, इस देश के राजनेता हैं जो कहते हैं कि हिमंत बिस्वा सरमा, जी मैं अपना बस सवाल पूरा कर लूं सर, इस देश के राजनेता हैं जो कहते हैं कि Himanta Biswa Sarma उत्तर प्रदेश के सीएम आदित्यनाथ योगी के चाइनीज वर्जन बन चुके हैं।
नहीं, नहीं, एकदम आप देखिए, देखिए मैं आपको, मैं ठीक है, देखिए पहला आप बताइए, हमारा कौन सा संविधान में लिखा है कि संवैधानिक पदों में बैठ के हुए अपना धर्म का गुणगाथा नहीं कर सकते हैं? थोड़ा क्लॉज मुझे आप दिखा दीजिए। अगर मैं वेद का बात करता हूं, उपनिषद का बात करता हूं, क्या मैं संविधान में पद, पद में बैठने का कारण क्या मैं वेद का बात नहीं कर सकता हूं, उपनिषद का बात नहीं कर सकता हूं? संविधान में खाली एक आर्टिकल 14 ही है, आप किसी का साथ भेदभाव मत कीजिए। क्या हम आवास योजना में भेदभाव कर रहा हूं? क्या हम सरकारी नौकरी में भेदभाव कर रहा हूं? हम क्या, आ, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट में भेदभाव कर रहा हूं? क्या स्कूल में बच्चा नहीं जाना चाहिए मुसलमान, ऐसा मैं बात बोल रहा हूं?
जी
उल्टा तो मैं बोल रहा हूं भाई आप आइए, डॉक्टर बनिए, इंजीनियर बनिए। भारत का मुसलमान समाज तो मुझे मेडल पहनाना चाहिए कि मैं ही एक व्यक्ति हूं जो उस समाज के बारे में ब-, बात करता हूं।
सर, मेडल तो पहनाए जा रहे हैं आपको, लेकिन वो मेडल आरोपों के हैं।
एकदम नहीं, नहीं, मुझको
पहला आरोप तो ये कि मुसलमानों को जबरदस्ती मजबू जबरदस्ती आप डिटेंशन कैंप में भेज रहे हैं, और दूसरा आरोप ये कि फ्लड जिहाद जैसे टर्म भी आप कॉइन कर रहे हैं। ये दोनों मेडल हैं आपके लिए सर।
देखिए, जेहाद का टर्म हम लोग कॉइन, देखिए जेहाद का टर्म हम लोग कॉइन, हम लोगों ने ये टर्म को कॉइन नहीं किया हूं। जेहाद सब कहां से आए हैं आप थोड़ा रिसर्च कर लीजिए।
नहीं नहीं, फ्लड जिहाद की बात कर रहा हूं सर।
और दूसरा, अगर कोई नहीं नहीं, वो जेहाद शब्द आने का बाद सामने आप जो भी लगाइए तो आपका विशेषाधिकार है। अगर एक जेहाद शब्द आपने शुरू कर दिया, जेहाद का सामने आप लाभ जेहाद लगाइए, लैंड जेहाद लगाइए, फ्लड जेहाद लगाइए, फर्टिलाइजर जेहाद लगाइए, वो तो आपका विशेषाधिकार है। लेकिन जेहाद शब्द तो मैंने तो कॉइन नहीं किया हूं ना, नहीं मैं क्या कॉइन किया हूं।
जी।
दूसरा, असम का सीएम होने का नाते, संविधान का शपथ खाने का नाते मेरा ये जिम्मेदारी बनता है कि घुसपैठियों को डिटेंशन कैंप में भेजना, और ये मैं हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट का आदेश का अनुसार कर रहा हूं।
हम्म, ठीक है सर। अब मैं
सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने हमको बोल के रखा हुआ है कि जब भी घुसपैठियों को आप पकड़े सीधा डिटेंशन कैंप भेज दीजिए।
अब मैं सर एक पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव में आना चाहूंगा आपको लेकर के, और कुछ घटनाएं हैं जिस पर कि मैं असम के सीएम Himanta Biswa Sarma का रिएक्शन, मैं आपका रिएक्शन जानना चाहूंगा। हाल ही में सूरत में रतलाम में गणपति पंडाल पर जुलूस पर पथराव होता है, इस घटना को आप कैसे देखते हैं? और अगर खुदा ना खास्ता है ऐसी कोई घटना असम के अंदर हुई होती तो एक सीएम के तौर पर एक्शन क्या होता?
देखिए, मैं एक मैं देखिए, पहला बात, असम में किसी को कोई गड़बड़ी करने का असम में किसी का हिम्मत ही है नहीं। ना हिंदू गड़बड़ी करेगा ना मुसलमान गड़बड़ी करेगा, जो करेगा कानून ही करेगा।
तो कानून क्या करता सर? Bulldozer action?
दूसरा सवाल, कानून, कानून जो करता है आप आके देख लीजिए। हमारा कानून कानून का मुताबिक ही कर देते हैं जो भी करना है।
हम्म।
हम कानून से हिलते नहीं हूं, जो कानून बताता है वही करता हूं।
अच्छा ये बताइए सर, यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ से कोई फोन पर बातचीत होती है? ये बुलडोजर एक्शन जो उत्तर प्रदेश से असम तक पहुंच गया है, ये अडेप्टेशन कैसे रहा?
नहीं, नहीं, हम हमारे नहीं, हमारे असम हम लोग आज तीस साल से ये जंग लड़ रहा हूं। मेरा आगे का सीएम भी किया है, मैं भी किया हूं, और जो भी असम में सीएम आएगा वो करते रहेगा।
ये हमारा जो जंग है वो जीने, मैं आपको बताया ना, ये जीने और मरने का जंग है।
बुलडोजर एक्शन की आप बात कर रहे हैं,
ये, ये जो आप दिल्ली में बैठ के हुए आपका समझ में नहीं आएंगे, थोड़ा असम एक बार आ जाइए तब आपको मालूम पड़ेगा। तो इसीलिए हमारा ये जीने मरने का जंग है। मैं कोई किसी का बाद में मैं नहीं आने वाला हूं, मैं अपने काम करते जाऊंगा।
ठीक है। ये जो घुसपैठियों के ऊपर आप शिकंजा कस रहे हैं, देश की सुरक्षा को क्या खतरा आप देख रहे हैं इससे?
बहुत ज्यादा खुश खतरा है। अगर एक देश में घुसपैठिया आते हैं, आपका जमीन जायदाद लेके जाते हैं, आपका काम का ऊपर अधिकार हो जाते हैं, उससे मतलब ये प्रश्न का मैं, मैं जवाब देना चाहिए नहीं चाहिए, आप ही, आप ही सोच लीजिए एक बार।
जी।
घुसपैठियों से देश का क्या खतरा है, मेरा लगता है थोड़ा सा सुप्रीम कोर्ट हमारा असम का संदर्भ में एक, अ, जजमेंट दिया है कि Assam is facing silent invasion and external aggression. ये सुप्रीम कोर्ट का शब्द है, ये मेरा शब्द नहीं है।
जी। एक और सवाल मैं जानना चाहूंगा सर आपसे।
सुप्रीम कोर्ट घुसपैठियों को, सुप्रीम कोर्ट घुसपैठियों को एक्सटर्नल एग्रेशन माना है।
जी, आपने फ्लड जिहाद का जिक्र किया था, रेल जिहाद का जिक्र भी अभी हो रहा है। देश के कई हिस्से ऐसे हैं और हाल ही में अभी कानपुर से घटना सामने आई है जहां ट्रेन को डीरेल करने की कोशिश की बात की जा रही है। उस ट्रेन के सामने एक गैस सिलेंडर रखा गया था, बारूद वहां मिला, पेट्रोल वहां मिला।
देखिए, आ, देखिए, देखिए जब, देखिए जब जेहाद आ गया है ना सामने, आप जब भी शब्द है वो भी लगा लीजिए, सब कुछ होगा। अगर जेहाद सबको आप मान्यता देगा तो सामने वाला शब्द लगाने का जिम्मेदारी तो हर कोई ले लेगा।
हम्म।
पहला जेहाद टर्म्स को खत्म कर दीजिए, आपका जो भी हम लोग का ऊपर सवाल उठा रहा है, तब लाभ जेहाद भी खत्म हो जाएगा, फर्टिलाइजर, रे, रेल जेहाद सब खत्म हो जाएगा। पहले जेहाद सबको बंद कर दीजिए।
जिहाद शब्द का सीधा संबंध जहां जोड़ा जाता है सर, वो कट्टरपंथी मानसिकता से जोड़ा जाता है। तो आप ये मानते रेल जिहाद हो, आपके शब्दों में फ्लड जिहाद हो, भूमि जिहाद हो,
बस बस वही है। आपने सारे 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 कट्टरपंथी मानसिकता एक्सप्रेशन होता है।
हम्म,
जब जेहाद आ जाते हैं, जेहाद का सामने बाकी जो भी शब्द लगाते हो वो कट्टरपंथी मानसिकता का एक्सप्रेशन है। आप ठीक सब बोला है।
जो घुसपैठिए आ रहे हैं, जिनको कि आप ढूंढ रहे हैं, ये भी उसी मानसिकता के नजर आते हैं आपको?
वो तो आपने, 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 आपने देखिए, आपने तो फ्लाइट जिहाद देख ही लिया है, कांधार का जो किडनैप वो हुआ था, हाईजेक हुए थे। जब जिहाद को आप मान्यता देते हैं, सामने वाला सब तो वही लोग डिटरमाइन कर लेता है कि कहां से जिहाद शुरू करना है। वो हमारे और आपका कंट्रोल में नहीं होते हैं। आप बोलने वाला को आप काटघरा में मत लाइए, जो कर रहा है उनको काटघरा में लाइए।
जी, करने वाले सर बिल्कुल कटघरे में आने चाहिए, लेकिन कटघरे में लाने की जिम्मेदारी, उसका दायित्व जो है वो आपके कंधों पर है।
आने ही चाहिए।
तो Himanta Biswa Sarma सरकार की जो सरकार है जी
बस बस वही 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 दायित्व का मैं निर्वहन कर रहा हूं, उनको मुझको आशीर्वाद दीजिए।
सर, देश की सुरक्षा के लिए जो भी व्यक्ति काम करेगा हमारी शुभकामनाएं उसके साथ रहेंगी। एक।